हेलो फ्रेंड्स, मैं मंजू एक बार फिर से welcome है आपका अपने यूट्यूब चैनल Manju ki Bagiya में। फ्रेंड्स, ये है KAPAAS FLOWER PLANT और अगर आपको याद होगा तो मैं इसको नर्सरी से लेकर आई थी और मैंने इस पर एक वीडियो भी बनाई है, आप लोगों ने देखा होगा। और जब मैं लाई थी तो ये प्लांट बहुत छोटा था, अब इसकी बहुत अच्छी ग्रोथ हो रही है और इसमें फ्लावर भी आ रहा है। पिंक कलर के फूल आए हैं, बहुत ही खूबसूरत फूल हैं और काफ़ी बर्ड बनी हुई है, आप देख सकते हैं इस ये बर्डों से भरा हुआ है। मैंने इसकी थोड़ी सी केयर की है और अब इसकी बहुत अच्छी ग्रोथ हो रही है। तो आज मैं इसी पे वीडियो आप लोगों से शेयर करने वाली हूँ कि यदि आप भी कपास का प्लांट लाते हैं तो उसको किस तरह से लगाएं और उसकी समय-समय से कैसे देखभाल करनी है जिससे कि वो इस समय फ्लावरिंग करेंगे। और अब इसका फ्लावरिंग पीरियड आ गया है क्योंकि इसमें आज पहला फूल आया है और काफ़ी बड़ों से ये भरा हुआ है, आप देख सकते हैं। इसकी एक ख़ास बात है कि इसमें जितने ही पत्ते होते हैं उतने ही इसमें फूल होते हैं। देखिए सभी पत्तों के साथ नई बड है और सभी फूल खिलेंगे तो बहुत ही खूबसूरत लगेगा ये जो कपास का FLOWER PLANT है। तो चलिए इसके बारे में कुछ शेयर करते हैं और जानते हैं कि इसको किस तरह से गार्डन में लगाना है, क्योंकि मैं भी इसको पहली बार लाई थी और मैंने आप लोगों से बताया था कि अभी मैं मुझे इसके बारे में कोई नॉलेज नहीं है। और फ़िलहाल ये पूरी सर्दियाँ हमारे यहाँ लगा था और इसमें कोई भी प्रोग्रेस नहीं हुआ, लेकिन अब इन दिनों यानी मार्च चल रहा है और मार्च में आप इसकी ग्रोथ देख सकते हैं। एक बैग इसकी ग्रोथ हुई है और इसमें काफ़ी बढ़ाई है और आज फूल भी खिला हुआ है। तो चलिए इसी को बताते हैं कैसे लगाना है और कैसे केयर करना है। जब मैं इसको नर्सरी से लेकर आई थी तो ये प्लांट बहुत ही छोटा था और मैंने इसको ला करके कुछ दिन अपने गार्डन में रखा हुआ था और उसके बाद मैंने इसकी रिपोर्टिंग की है और मैंने इसको प्लास्टिक का पॉट दिया हुआ है। आप देख सकते हैं ये बारह इंची पॉट है। मिट्टी मैंने इसकी वेल ड्रेन बनाई हुई है और मिट्टी तो जो मैं बनाती हूँ वो मैं अपने हर वीडियो में आप लोगों से शेयर करती हूँ। तो आप मिट्टी जब भी बनाएं वेल ड्रेन बनाएं। और ये सन लविंग प्लांट है, आप इसको जहाँ भी रखें धूप में रखें, इसको दो चार घंटे की धूप मिलनी चाहिए। पानी आप इसको समय समय से दीजिए, क्यों? क्योंकि पानी तो सब प्लांट्स के लिए बहुत ज़रूरी है। पौधों को आप पानी देंगे ही तभी वो आपका प्लांट ग्रोथ करेगा। तो पौधों को पानी आप समय समय से दीजिए, पर इस बात का ध्यान रखें कि उसकी मिट्टी मॉइस्ट रहनी चाहिए, कीचड़ नहीं होना चाहिए। यदि कीचड़ हुआ तो आपका प्लांट ख़राब हो जाएगा, कीचड़ से उसकी रूट्स डैमेज हो सकती हैं। इसलिए से आप इसको पानी इस तरह दें कि इसकी मिट्टी में मॉइस्चर बना होना चाहिए। समय समय से आप इसकी मिट्टी में गुड़ाई भी कर सकते हैं और मिट्टी जब इसकी ड्राई हो जाए तो आप उसको गुड़ाई करें। गुड़ाई करने के बाद में एक समय उसको छोड़ दीजिए, यानी सुबह आपने गुड़ाई की है तो शाम तक उसको छोड़ दीजिए, अगली सुबह इसको पानी दे सकते हैं। और पानी इसको बहुत पसंद है, KAPAAS FLOWER PLANT को। आप देख सकते हैं हमारे इस प्लांट पॉट में काफ़ी नमी है क्योंकि मैंने इसको शाम को पानी दिया है और इसमें कुछ मैरीगोल्ड उग रहे हैं क्योंकि उनके फूल मैं डाल देती हूँ कहीं ना कहीं तो उनसे बेबी प्लांट्स रेडी हो जाते हैं। तो इस तरह से कपास की आप थोड़ी बहुत केयर करें तो आपके गार्डन में वो अच्छी ब्लूमिंग करेंगे। प्लांट को घना व बुशी बनाना है तो फ्लावरिंग स्टार्ट होने से पहले यानी बड बनने से पहले आप इसकी थोड़ी प्रूनिंग कर सकते हैं। प्लांट को आप जितना प्रून करेंगे उतना ही घना व बुशी होगा और जितना ही घना व बुशी होगा उतने ही फ्लावर और उतने ही बड और फ्लावर आएँगे। और अगर पेस्ट की बात करें तो इसमें मिलीबग लगते हैं और जिस तरह से हिबिस्कस में मिलीबग बहुत ही अटैक करते हैं सेम उसी तरह से इसमें भी मिलीबग लगते हैं। क्यों? क्योंकि दिखा सकते हैं आपको हम। देखिए इसमें बड आई हुई थी और मिलीबग लगा तो ये बड पीली पड़कर गिर गई है। और यहाँ भी एक बड आया हुआ था बहुत बड़ा और वो भी इस समय पीला होकर गिर गया है। और अभी देखिए इसमें मिलीबग लगा हुआ है और मैं इनको पेस्टिसाइड का छिड़काव करूँगी जिससे कि हमारा प्लांट स्वस्थ रहेगा और इसमें किसी भी तरह के कोई कीड़े अटैक नहीं करेंगे। आप चाहें तो इसको नीम ऑयल स्प्रे कर सकते हैं या किसी भी तरह का पेस्टिसाइड आप प्रयोग करते हैं अपने गार्डन में फ्लावरिंग प्लांट के लिए तो आप उसका छिड़काव कर सकते हैं। यही कुछ बातें हैं। KAPAAS FLOWER PLANT को अपने गार्डन में आप ग्रो करें तो उनका ध्यान रखें और आपके गार्डन में भी अच्छी तरह ब्लूमिंग करेंगे। तो फ्रेंड्स आज इसका पहला फूल आया था इसलिए से मैंने आप लोगों से शेयर किया हुआ है और देखने में बहुत ही सुंदर लग रहा था इसलिए से मैं आप लोगों से ये शेयर कर रही हूँ। और आप देख सकते हैं हमारे पूरे प्लांट में बॉडी बड है और जब ये फ्लावरिंग करेंगे तो बहुत ही खूबसूरत लगेंगे। और आने वाले समय में मैं इसको फिर से आप लोगों से शेयर करूँगी। और यदि आप चाहते हैं इसकी अच्छी ग्रोथ तो इसको किसी भी तरह का फर्टिलाइज़र ऐड कर सकते हैं। और अभी तो ये सर्दियों के दिनों में हमारे गार्डन में था तो मैंने इसको मस्टर्ड के एक फर्टिलाइज़र दिया है, पर अब कुछ गर्मियाँ बढ़ गई हैं तो मैं इसमें समय-समय से बनाना पील फर्टिलाइज़र दूंगी। और देने का अंतराल है पंद्रह बीस दिन, इससे पहले आप जल्दी जल्दी फर्टिलाइज़र ना ऐड करें, प्लांट को नेचुरली बढ़ने दीजिए। तो ये हमारी छोटी सी वीडियो थी, अगर आपको अच्छी लगी हो तो हमारी वीडियो को लाइक करिएगा, शेयर करिएगा। अगर आप हमारे चैनल पर नए हैं तो प्लीज़ हमारे चैनल को सब्सक्राइब करिएगा। Okay friends, bye.